Hello everyone, welcome to our YouTube channel sanra advance education. आज हम पढ़ने जा रहे हैं हिंदी की एक बड़ी प्यारी सी कविता जो श्री मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा लिखी गई है और कविता का नाम है नर हो ना निराश करो मन को। ये एक बड़ी अच्छी कविता है, मनुष्य के बारे में है, नर के बारे में एक कविता दी गई है। देखिए, भगवान ने बहुत सारे प्राणियों को मतलब बनाया है और जो प्राणियों में सबसे सर्वश्रेष्ठ रचना है ईश्वर के द्वारा बनाई गई वो मनुष्य की है, मतलब हम लोगों की है। तो इस कविता में कहा गया है कि तुम नर हो, मतलब तुम मनुष्य हो, तुम तुम्हें निराश नहीं होना चाहिए और तुम्हारे जो जीवन है ये मतलब मनुष्य जो जीवन है इसके अर्थ को तुम्हें समझना चाहिए कि इसका क्या अर्थ है, तुम्हें इसको व्यर्थ नहीं करना चाहिए और तुम्हें निरा, निराश तो कभी भी होना नहीं चाहिए। और बाकी जो है हम इस कविता में हम समझेंगे, तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का ये लेसन। नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो। मतलब इसमें इन दो पंक्तियों में कहा गया है कि तुम नर हो मतलब मनुष्य हो, तुम अपने मन को निराश मत करो, तुम कुछ काम करो कुछ काम करो, मतलब कुछ काम करो, निराश मत करो मन को, कुछ काम करो। जग में रहकर कुछ नाम करो, यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो जिससे यह व्यर्थ न हो। कुछ तो उपयुक्त करो तन का, नर हो न निराश करो मन को। देखिए क्या कहा गया है, मतलब तुम नर हो मतलब मनुष्य हो, पुरुष हो, मनुष्य जन्म तुम्हें मिला है तो तुम कुछ काम करो, कुछ काम करो जग में रहकर, मतलब इस संसार में रह करके कुछ नाम करो, कुछ काम करो और इस संसार में रह करके कुछ नाम करो। तुम्हारा जो ये जन्म हुआ है, मतलब मनुष्य का जो जन्म हुआ है तुम्हारा, तुम्हें तुम इसका तुम इसके अर्थ को समझो, तुम इसको व्यर्थ ना जाने दो। ये जो तुम्हें शरीर मिला है इस तन को का कुछ उपयोग करो, मतलब कुछ ऐसे काम करो जिससे ये उपयुक्त हो तुम्हारा तन, ये तुम्हारा शरीर ये। नर हो तुम, नर हो ना निराश करो मन को, तुम मनुष्य हो, तुम अपने मन को निराश मत करो। संभलो कि सुयोग न जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला। समझो जग को न निरा सपना, पथ आप प्रशस्त करो अपना। अखिलेश्वर है अवलंबन को, नर हो न निराश करो मन को। देखिए क्या कहा गया है इन पंक्तियों में, संभलो कि सुयोग न जाए चला, मतलब मतलब संभल जाओ इससे पहले कि अच्छा समय जो मतलब एक समय दिया गया है, अच्छा समय दिया गया है, सुयोग समय दिया गया है, उससे पहले कि अच्छा समय चला जाए, खुद को संभाल लो, तुम संभल जाओ। कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला, जो भी अच्छा काम किया है किसी ने भी वो कभी भी व्यर्थ नहीं हुआ है। कब वो व्यर्थ हुआ है, वो कभी व्यर्थ नहीं हुआ है। मतलब संभल जाओ इससे पहले कि अच्छा समय चला जाए, और अच्छा किसी ने अगर काम किया है तो वो कभी भी बेकार नहीं गया है। समझो जग को न निरा सपना, तुम कभी भी संसार को निरा सपना या झूठा सपना मत समझो। पथ अपना प्रशस्त पथ आप प्रशस्त करो अपना, अपना रास्ता तुम खुद बनाओ। अखिलेश्वर है अवलंबन को, अखिलेश्वर मतलब जो भगवान है, अखिलेश्वर मतलब होता है संसार का स्वामी या भगवान। अखिलेश्वर है अवलंबन को मतलब सहारा देने के लिए तो भगवान है। तुम अपना रास्ता बनाओ, अपना मार्ग प्रशस्त करो और सहारा देने देने के लिए तो भगवान है। नर हो न निराश करो मन को, तुम मनुष्य हो और तुम अपने मन को निराश मत करो। निज गौरव निज गौरव का नित ज्ञान रहे, हम भी कुछ हैं यह ध्यान रहे। सब जाए अभी पर मान रहे, सब जाए अभी पर मान रहे, मरणोत्तर गुंजित गान रहे। कुछ कहो न तजो निज साधन को, नर हो न निराश करो मन को। देखिए क्या कहा गया है, निज गौरव का नित्य ज्ञान रहे, मतलब तुम्हें अपने गौरव का, अपने सम्मान का हमेशा तुम्हें ज्ञान रहे, तुम्हें ध्यान रहे कि तुम्हारा भी कोई गौरव है, आत्मसम्मान है। ठीक, हम भी कुछ हैं यह ध्यान रहे, और हमेशा ये ध्यान रखना कि तुम तुम भी कुछ हो, तुम मनुष्य हो, तुम कुछ हो, यहाँ पर संसार में आए हो तो तुम कुछ हो, यह भी तुम हमेशा ध्यान रखना। सब जाए अभी पर मान रहे, चाहे सब कुछ चला जाए लेकिन हमेशा मान रहना चाहिए, अपना जो सम्मान है, मान सम्मान है वो हमेशा रहना चाहिए। मरणोत्तर गुंजित गान रहे, और हमेशा मरने के उपरांत मतलब हमने जो भी अच्छे काम किए, हम ऐसे काम कर जाएं संसार में कि मरने के बाद हमारा जो गान है, गुणगान है, ये संसार करे। कुछ हो न तजो निज साधन को, कुछ भी हो जाए लेकिन जो तुम्हारा निज साधन है, मतलब जो एक तरीके से हम आत्मविश्वास मान सकते हैं, कभी भी कुछ भी हो जाए लेकिन हमें अपने जो आत्मविश्वास है या फिर जो निज गौरव है उसको कभी भी त्यागना नहीं चाहिए। नर हो न निराश करो मन को, तुम एक मनुष्य हो और कभी भी तुम निराश मत हो, तुम अपने मन को निराश मत करो। अब आगे की पंक्तियों में हम पढ़ते हैं, प्रभु ने तुमको कर दान किए, सब वांछित वस्तु विधान किए, तुम प्राप्त करो उनको न हो, फिर है किसका ये दोष कहो। समझो न अलभ्य अलभ्य किसी धन को, नर हो न निराश करो मन को।
देखिए इनमें क्या कहा, कहा गया है, प्रभु ने तुमको कर दान किए, सब वांछित वस्तु विधान किए। भगवान ने तुम्हें सब कुछ दान दिया है, सब कुछ जो भी तुमने चाहा है, चाहे कोई वस्तु विधान, सब कुछ तुम्हें जो तुम्हारी इच्छा हुई है, वांछित वस्तुएं हैं, जो भी तुमने चाहा है वो तुम्हें मिला है, मनचाहा तुम्हें मिला है। तुम प्राप्त करो उनको ना हो, मतलब तुम उनको प्राप्त करो, जो भी ईश्वर ने तुम्हें दान किया है तुम उनको प्राप्त करो, तुम उनको ऐसे ही बेकार ना जाने दो। फिर है ये किसका दोष कहो, मतलब अगर तुम इसको प्राप्त नहीं कहोगे तो फिर इसमें किसी किसका दोष है ये आप ही बताइए। अगर भगवान ने तुम्हें इतना सब कुछ दान किया है और तुम फिर भी इसको बेकार देने, बेकार जाने दे रहे हो तो इसमें किसका दोष है ये बताओ। ना समझो समझो ना लभे किसी धन को, नर हो न निराश करो मन को। तुम किसी भी धन को, चाहे कैसा ही भी धन है वो, उसको कठिन मत समझो। तुम नर, तुम नर हो मतलब तुम मनुष्य हो, तुम अपने मन को निराश मत करो। किस गौरव के तुम योग्य नहीं, कब कौन तुम्हें सुख भोग्य नहीं। जन हो तुम भी जगदीश्वर के, सब हैं जिसके अपने घर के। फिर दुर्लभ क्या उनके जन को, नर हो न निराश करो मन को। देखिए ऐसा कौन सा गौरव है, ऐसा कौन सा सम्मान है जिसके तुम योग्य नहीं हो। कौन, कब कौन तुम्हें सुख भोग्य नहीं, और ऐसा कौन सा सुख है जिसको तुम भोग नहीं सकते, ऐसा कौन सा गौरव है जिसको तुम प्राप्त नहीं कर सकते हो, और ऐसा कौन सा सुख है जिसको तुम प्राप्त नहीं कर सकते हो, सुख को भोग नहीं कर सकते हो। तुम हो जन हो तुम भी जगदीश्वर के, तुम भी उस भगवान के, जगदीश्वर मतलब जगत ईश्वर मतलब संसार के स्वामी, तुम भी उस भगवान के ईश्वर के जन हो, व्यक्ति हो। सब हैं जिसके अपने घर के, जिसके सभी मतलब अपने घर के हैं, अपने लोग हैं, तुम भी उसी जगदीश्वर के जन हो, उसी जगदीश्वर के नर हो या व्यक्ति हो। फिर दुर्लभ क्या उनके जन को, फिर ऐसी कौन सी वस्तु है जो उनके मतलब भगवान के जन को दुर्लभ हो या जिस वस्तु को वो प्राप्त ना कर सके। नर हो ना निराश करो मन को, तुम मनुष्य हो और तुम अपने मन को निराश मत करो। करके विधिवाद ना खेद करो। विधिवाद का अर्थ होता है यहाँ पर भाग्यवाद। कभी भी, चलो इसका आगे पंक्तियों का अर्थ पूरा ही बताएंगे। करके विधिवाद ना खेद करो, निज लक्ष्य निरंतर भेद करो। बनता बस उद्यम ही विधि है, मिलती जिससे सुख की निधि है। समझो धिक निष्क्रिय जीवन को, नर हो न निराश करो मन को। देखिए इसमें क्या कहा गया है, करके विधिवाद ना खेद करो, मतलब भाग्य को रोते मत रहो, भाग्य क्योंकि मेरे भाग्य में तो ये ऐसा ही लिख गया, ये तो मेरे भाग्य की बात है। तुम कभी भी अपने मतलब भाग्य को सोच करके खेद मत करो, पछतावा मत करो, निज लक्ष्य निरंतर भेद करो। और तुम हमें हमेशा अपने जो लक्ष्य है, जो तुम्हारा गोल है, उसको निर, निरंतर उसको भेद करने के मतलब उसको प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करते रहो। बनता बस उद्गम ही विधि है, मतलब अगर तुम परिश्रम करोगे तो ही वो सफल हो पाएगा। मतलब जो भी गोल आपने बनाया है, जो भी लक्ष्य निर्धारित किया है, अगर तुम परिश्रम करोगे तो ही वो तुम्हें मिल पाएगा। मिलती जिससे सुख की निधि है, जिससे सुख का खजाना मिलता है। समझो धिक निष्क्रिय जीवन को, समझो धिक निष्क्रिय जी, निष्क्रिय जीवन को, नर हो न निराश करो मन को। ये जो जीवन है इसको निष्क्रिय निष्क्रिय मत समझो, तुम बेकार मत समझो, तुम नर हो, कभी भी तुम अपने मन को निराश मत करो। ये थी एक प्यारी सी कविता, मैथिली मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा लिखी गई कविता है ये। और बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने एक मनुष्य के जीवन को बताया है कि जो भगवान है उन्होंने मनुष्य का मनुष्य का जो जीवन है उसको सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ रचना किया मनुष्य के जीवन की, और मनुष्य को कभी भी निराश नहीं होना चाहिए और ऐसा कोई भी काम नहीं है जिसको मनुष्य नहीं कर सकता। ठीक, तो ये कविता आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी वीडियो हम अपलोड करते रहते हैं। साथ ही बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते हैं। Thank you.